Gangster Lawrence Bishnoi के गैंग ने बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान को जान से मारने की कोशिश की थी। गैंग ने एक नहीं बल्कि दो बार ये प्लान बनाया था, लेकिन दोनों बार ये प्लान फ्लॉप हो गया। पंजाब पुलिस ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसका खुलासा किया है। आज तक की रिपोर्ट के मुताबिक सिद्धू मूसेवाला हत्याकांड से पहले लॉरेंस बिश्नोई ने दोबारा सलमान खान को मारने की कोशिश की थी और इसके लिए उसने प्लान बी तैयार किया था। गोल्डी बरार और लॉरेंस बिश्नोई गैंग का एक शूटर कपिल पंडित इस प्लान की अगुवाई कर रहा था। उसे हाल ही में नेपाल बॉर्डर से गिरफ्तार किया गया था। रिपोर्ट के मुताबिक मुंबई के पनवेल में कपिल पंडित, संतोष जाधव, दीपक मुंडी और दो अन्य शूटर्स एक किराए के कमरे में रुके हुए थे, क्योंकि पनवेल में बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान का फार्म हाउस है। तो उसी फार्म हाउस के रास्ते में लॉरेंस के शूटरों ने बाकायदा रेकी करके ये कमरा लिया था और करीब 1.5 महीने यहाँ रुके थे। लॉरेंस बिश्नोई के शूटरों ने सलमान खान पर हमला करने के लिए छोटे हथियार, पिस्टल, कारतूस इत्यादि जमा किए थे और उनके कमरे से ये चीजें बरामद भी हुई हैं। शूटरों ने इस तरह की भी जानकारी इकट्ठा की थी कि हिट एंड रन मामले में सलमान का नाम सामने आने के बाद उसकी गाड़ी की स्पीड कम हो गई थी। उन्होंने ये भी बताया कि पनवेल में जब सलमान खान अपने फार्म हाउस में आते थे तो उनके साथ अधिकतर समय उनका बॉडीगार्ड शेरा मौजूद रहता था। शूटरों ने बाकायदा उस सड़क की भी रेकी की थी जो सलमान खान के फार्म हाउस तक जाती थी। उन्होंने बताया कि क्योंकि उस सड़क पर काफी गड्ढे हैं, इसलिए उस समय सलमान खान की गाड़ी की स्पीड घटकर महज 25 किलोमीटर प्रति घंटे हो जाएगी। रिपोर्ट के मुताबिक शूटरों ने इस तरह की जानकारी इसलिए इकट्ठा की थी ताकि वे इसके अनुसार सलमान खान को निशाना बना सकें। लॉरेंस के शूटर्स ने सलमान खान का फैन बनकर फार्म हाउस के सुरक्षा गार्ड्स तक से दोस्ती कर ली थी ताकि सलमान खान के मूवमेंट की तमाम जानकारी उन्हें मिल सके। गैंग की इस पूरे प्लान के दौरान सलमान खान दो बार अपने फार्म हाउस पर आए भी थे, लेकिन इस बीच लॉरेंस के शूटर्स हमला करने से चूक गए थे। देखते रहिए the Lallantop. शुक्रिया।
मिटाने खबरों का गैप, रोज रात 8 बजे आएगा Lallantop show live on app. Download करें lallantop ऐप।